जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 5 जुलाई 2020 को साल का तीसरा चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। यह चंद्र ग्रहण बेहद खास होगा क्योंकि इस दिन गुरु पूर्णिमा का महापर्व भी होने वाला है। दोस्तों, ग्रहण का समय तंत्र मंत्र सिद्धि साधना के लिए अति उत्तम होता है। यदि आप किसी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं तो इस अवसर का लाभ उठा सकते हैं। या किसी की कुंडली में चंद्रमा की स्थिति कमजोर है या ग्रहण दोष है तो उसे भी इस चंद्र ग्रहण का लाभ अवश्य उठाना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान जहां कई कार्य वर्जित बताए गए हैं, वहीं इस दौरान मंत्रों का जाप करना बेहद शुभ फल देने वाला होता है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के दौरान आपको एक अद्भुत और विशेष मंत्र का जाप करना है। इस मंत्र को आप जितना ज़्यादा जपेंगे उतना गुना अधिक लाभ की प्राप्ति होगी। यह मंत्र आपको ग्रहण के समय करना है। आपको बता दें, 5 जुलाई 2020 का लगने वाला चंद्र ग्रहण आषाढ़ पूर्णिमा दिन रविवार को लगने जा रहा है और इसकी शुरुआत 5 जुलाई को सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट पर होगी और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट पर हो जाएगी। कुल मिलाकर इस चंद्र ग्रहण की अवधि लगभग दो घंटा तैंतालीस मिनट की रहेगी। आपको बता दें कि यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल नहीं लगेगा, ना ही सूतक प्रारंभ होगा और ना ही सूतक का समापन होगा। आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण दक्षिणी पश्चिमी Europe, Spain, Portugal, Italy, France, England, Ireland, Germany, Holland, Africa, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर में दिखाई देगा, लेकिन यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। दोस्तों, ग्रहण के समय भगवान का स्पर्श करना वर्जित होता है। साथ ही ग्रहण के समय खाना पीना, सोना, यात्रा करना, छल कपट या किसी की बुराई करना, क्रोध करना, सिर पर तेल लगाना या बाल खींचना, ब्रश करना, कपड़े निचोड़ना, बाल या नाखून काटना जैसे कार्य वर्जित होते हैं। आपको बता दें कि मंत्र जाप करने से पहले आप स्नान अवश्य कर लें और ध्यान रखें कि चंद्र ग्रहण के दौरान आपको मंत्र जाप मानसिक रूप से करना चाहिए, यानी बिना आवाज़ किए हुए मन ही मन में इस मंत्र का जाप करना चाहिए। इसके लिए आप कुशा या कंबल का आसन में बैठ जाएं। ध्यान रहे दोस्तों, इस मंत्र जाप के समय आपको भगवान की मूर्ति का स्पर्श नहीं करना है और न ही आपको इस समय दीपक जलाना है। ग्रहण काल में मंत्र जपने के लिए माला की भी आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि इसमें समय का महत्व होता है। आप अपनी इच्छा के अनुसार 11, 21, 51 या फिर एक माला का जाप भी कर सकते हैं, या फिर आप पूरे ग्रहण काल में भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। इससे आपको हजार गुना फल की प्राप्ति होगी।
इस मंत्र को आप जितनी संख्या में करेंगे उतना ही अधिक लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के समय आपको ओम सोम सोमाय नमः या फिर ओम चंद्राय नमः मंत्र का जाप करना है। यह चंद्रमा का मंत्र है। जब आप चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा के मंत्रों का जाप करेंगे तो इससे निश्चित रूप से चंद्रदेव को शांति मिलेगी। जब कोई व्यक्ति देवता या ग्रह पीड़ित अवस्था में होता है तो उस समय उसे प्रसन्न करके मनवांछित फल की प्राप्ति की जा सकती है। इससे आप जीवन में सुख, शांति और समृद्धि का वरदान प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप अपने इष्ट देव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो चंद्र ग्रहण के दौरान उनका जाप भी कर सकते हैं। आप शिव जी के लिए ओम नमः शिवाय, विष्णु जी के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय, श्री कृष्ण जी के लिए ओम क्लीं कृष्णाय नमः, श्री राम जी के लिए ओम राम रामाय नमः, हनुमान जी के लिए ओम राम दूताय नमः या फिर माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं। ग्रहण के समय किए गए मंत्र जाप का फल कई गुना मिलता है। इससे आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा और आपकी जो भी मनोकामना होगी वह शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।